Hello everyone, welcome to my YouTube channel. In today's video we are going to discuss about uh, Freundlich adsorption isotherm equation. Freundlich adsorption isotherm equation सबसे पहला इसका जो कंसेप्ट है या जो भी इसके अंदर किसकी स्टडी की जाती है वो देखिए। एडजॉर्प्शन पर प्रेशर का इफेक्ट इसके अंदर अपन देखते हैं, ठीक है। और यदि इसका नाम क्या है, adsorption isotherm means at constant pressure पर, एट सॉरी कांस्टेंट टेम्परेचर पर, ठीक है। तो effect of pressure on adsorption at constant temperature. Freundlich equation और Freundlich adsorption isotherm क्या है? Is relationship between the quantity of gas adsorbed into a solid surface and gas का प्रेशर, ठीक है। जो क्वांटिटी सॉलिड सरफेस सरफेस के ऊपर एडजॉर्ब्ड हो रही है और किस प्रेशर के साथ वो एडजॉर्ब्ड हो रही है, उन दोनों का रिलेशनशिप क्या है उसके बारे में ये ये इक्वेशन या ये थ्योरम अपने को बताती है, ठीक है। तो मान लीजिए जैसे सॉलिड सरफेस है ये वाला, ये सॉलिड सरफेस है, तो सॉलिड सरफेस क्या कहलाएगा? एडजॉर्बेंट। मीन्स जिसके ऊपर एडजॉर्प्शन होता है वो क्या कहलाता है? एडजॉर्बेंट। और एडजॉर्बेंट के ऊपर किसका एडजॉर्प्शन हो रहा है? गैस के मॉलिक्यूल्स का। तो जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं वो क्या कहलाएँगे? एडजॉर्बेट। तो एडजॉर्प्शन तो क्या है? एक सरफेस फिनोमिना है। अब मान लीजिए इसके अंदर तक यदि कोई भी गैस अंदर तक जाती है तो वो एक बल्क फिनोमिना हो जाता है और वो क्या होता है अपना adsorption. Freundlich adsorption isotherm equation को मैथमेटिकली कैसे एक्सप्रेस करते हैं? X upon M equals to K P की पावर वन बाई एन। जब इसका लॉगरिथम लेते हैं बोथ दी साइड्स तो क्या हो जाएगा? Log x upon M equals to log K plus one upon N log P, ठीक है। कैसे लिया वो देखिए, एक्स अपॉन एम ये हो गया लॉग इक्वल्स टू क्या हो गया? लॉग के गुणा में होता है तो प्लस में हो जाता है, प्लस लॉग पी की पावर वन बाई एन, और पावर कहाँ पे चली जाती है? आगे, ठीक है। तो one by N into log P. इस टर्म को जो ये इक्वेशन है इस टर्म को अपन कंसंट्रेशन टर्म में भी लिख सकते हैं। तो x upon M equals to K C की पावर वन बाई एन। अब एक्स अपॉन क्या एम क्या है? एक्स तो क्या है? जो गैस एडजॉर्ब्ड हो रही है, मीन्स अपन जो गैस एडजॉर्ब्ड हो रही है उसको क्या नाम दे रहे हैं? एडजॉर्बेट, ठीक है। और किस सरफेस पे, मान लीजिए सॉलिड सरफेस पे एडजॉर्ब्ड हो रही है तो उस सॉलिड सरफेस का जो मास है वो क्या है? वो क्या हो गया? एम, मास ऑफ एडजॉर्बेंट, ठीक है। प्रेशर पी क्या हो गया? प्रेशर सी के टर्म में लिखते हैं तो सी क्या हो गया? Concentration, equilibrium concentration of adsorbate. Next देखिए, के एंड एन क्या होते हैं, इसके अंदर कांस्टेंट होते हैं और इनकी वैल्यू क्या होती है, नेचर ऑफ गैस और नेचर ऑफ एडजॉर्बेंट पे डिपेंड करती है। मीन्स जो गैस एडजॉर्ब्ड हो रही है और वो कौन से सर, सॉलिड सरफेस पे, जिस सॉलिड सरफेस पे एब्जॉर्ब हो रही है उसकी नेचर क्या है, इन दोनों की प्रॉपर्टी पे क्या डिपेंड करते हैं, के एंड एन। और एन की वैल्यू कितनी हो सकती है, मैक्सिमम ज़ीरो टू वन हो सकती है। अब एडजॉर्प्शन क्या एक सरफेस फिनोमिना है, मीन्स जितना ज़्यादा सॉलिड सरफेस है, मान लीजिए ये अपना सॉलिड सरफेस है, इसका सरफेस एरिया इतना सा है, ये एक बड़ा सॉलिड है जिसका सरफेस एरिया और ज़्यादा हो गया, तो जितना ज़्यादा सरफेस एरिया बढ़ेगा उसके ऊपर एडजॉर्प्शन ऑफ द गैस उतना ही ज़्यादा होगा, मतलब एडजॉर्प्शन उतना ही गैस का ज़्यादा होगा। मान लीजिए ये एक सॉलिड और है तो सबसे कम सरफेस एरिया किसका है, इसका, इससे ज़्यादा इसका, इससे ज़्यादा इसका। मीन्स लेफ्ट से राइट जाने पर क्या हो रहा है, सरफेस एरिया, सरफेस एरिया क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो एडजॉर्प्शन ऑफ गैस भी क्या होगा, एडजॉर्प्शन ऑफ गैस क्या होगा, इंक्रीज होगा। ठीक है, अब देखिए प्लॉट के बारे में डिस्कशन करते हैं। अब plot in between X upon M versus P, ठीक है, X upon M versus P के बीच में तो अपनी इक्वेशन क्या है, X upon M equals to क्या होता है, के पी की पावर वन बाई एन। तो एक्स अपॉन एम और पी के बीच में अपने को प्लॉट खींचना है, तो ये इस तरीके का ग्राफ मिलता है अपने को, जिसके अंदर वाई एक्सिस पे क्या लेते हैं, एक्स अपॉन एम, और एक्स एक्सिस पे क्या लेंगे, प्रेशर, पी प्रेशर। ठीक है, तो एक्स अपॉन एम क्या है, amount of gas adsorbed per gram. ठीक है, पर ग्राम जो सॉलिड सरफेस है उसके ऊपर गैस का एडजॉर्प्शन कितना हो रहा है उसकी अमाउंट। ठीक है, तो इसके अंदर देखिए ये एक इस ग्राफ को मैंने तीन भागों में डिवाइड कर दिया है, पहला ओ ए, दूसरा ए बी और तीसरा बी सी। तो सबसे पहले मान लीजिए कि मैंने हाई प्रेशर लिया है, जब हाई प्रेशर लूँगी तो वन अपॉन एन की वैल्यू मेरे को लेनी है ज़ीरो। ठीक है, तो X upon M proportional to क्या हो जाएगा, पी के पावर ज़ीरो, और किसी की भी पावर ज़ीरो होती है तो क्या हो जाएगा, X upon M proportional to one. Means ये प्रेशर पे क्या हो रहा है, इंडिपेंडेंट है। प्रेशर पर हाई प्रेशर रीजन होता है तो उसके अंदर एक्स अपॉन एम की वैल्यू क्या होती है, इंडिपेंडेंट ऑन प्रेशर। तो ये कौन सा कर्व है, जो बी सी कर्व है ये हाई प्रेशर रीजन वाला कर्व है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए लो प्रेशर।
At low pressure low pressure पे क्या होता है, जो वन अपॉन एन की जो वैल्यू होती है वो होती है वन। हाई पे क्या होगी ज़ीरो और वन वन अपॉन एन की वैल्यू लो प्रेशर पे कितनी होगी वन। तो x upon m proportional to क्या हो गया पी की पावर वन। मीन्स जितनी ज़्यादा ये वैल्यू इंक्रीज होगी, एक्स अपॉन एम की वैल्यू इंक्रीज होगी, उतना ही प्रेशर क्या होगा इंक्रीज होगा। तो ग्राफ में देखिए जो लीनियर जो ग्राफ है अपना ओ ए ग्राफ है वो क्या है अपना एट लो प्रेशर पे, ठीक है। तो एक्स अपॉन एम की means amount of gas adsorbed per gram जितनी उतनी ही ज़्यादा होगी जितना अपना प्रेशर इंक्रीज होगा। तो ये जो लीनियर वाला ग्राफ है ये किस किस पे दिखा रहा है, लो प्रेशर रीजन में। ये कौन सा है, लो प्रेशर रीजन। और थर्ड जो रीजन है वो है intermediate pressure region. Intermediate pressure region इसके अंदर क्या होता है कि x upon m proportional to P की power one by n, one by n के प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पे एन क्या है, any natural number means one two three four five इस तरीके से एन की वैल्यू हो सकती है। तो ये अपन ग्राफ में तो देखिए ओ से ए वाला तो क्या हो गया अपना at low pressure region, B से सी क्या पड़ा हाई प्रेशर रीजन, और ए से बी क्या हो जाएगा इंटरमीडिएट प्रेशर रीजन, ठीक है। तो ये वाली जो है ये क्या है इंटरमीडिएट प्रेशर रीजन। अब देखिए इससे रिलेटेड क्वेश्चन है, in Freundlich adsorption isotherm at moderate pressure या क्या कह सकते हैं intermediate pressure, the amount of gas adsorbed means x upon m is directly proportional to the P की पावर एक्स। तो the value of x is, तो ये ऑप्शंस दिए हुए हैं, ठीक है। एक एक्स की वैल्यू क्या हो सकती है, मीन्स वन बाई एन की वैल्यू क्या हो सकती है, तो इनफाइनाइट, या क्या हो सकती है वन, या क्या हो सकती है ज़ीरो, या क्या हो सकती है वन बाई एन। तो अपन ने पढ़ा है कि इंटरमीडिएट इंटरमीडिएट प्रेशर रीजन होता है, उसके अंदर जो एक्स अपॉन एम किसके प्रोपोर्शनल होता है, पी की पावर वन बाई एन, और एन यहाँ पे क्या होता है एनी नेचुरल नंबर, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा D, one upon n. Okay guys, bye.